Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग machine के पार्ट्स के बारे में जानेंगे। machine के बारे में भी मैंने लिख के रखा है, कुछ पॉइंट्स हैं। इसके बाद machine के प्रकार हैं और इसके बाद हम लोग machine के पार्ट्स के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ऊपर लिखा हुआ है machine के बारे में। तो machine का निर्माण 1790 ईस्वी में थॉमस सेंट ने किया था। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं machine के प्रकार। तो machine के दो प्रकार होते हैं। एक तो होता है डोमेस्टिक machine, जिसको हम लोग घर में नॉर्मल तरीके से यूज करते हैं, इसे हम लोग डोमेस्टिक machine बोलते हैं। इसके बाद इंडस्ट्रियल machine, जो हमारी फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होती है, उसे हम इंडस्ट्रियल machine बोलते हैं। तो चलिए डोमेस्टिक machine अब देखते हैं। घर में इस्तेमाल होने वाली machine, अर्थात जो machine का यूज हम घर में करते हैं उसे हम डोमेस्टिक machine कहते हैं। इसके बाद इंडस्ट्रियल machine क्या होती है, जो फैक्ट्री में इस्तेमाल होती है। ये machine कई प्रकार की होती है। तो फ्रेंड्स, ये machine कई प्रकार की होती है जो मैंने लिख के रखा है। कुछ मेन मेन मैंने machine के नाम लिख के रखे हैं। कढ़ाई machine एक सिंगल नीडल machine होती है। कढ़ाई machine से हम लोग जैसे कपड़ों में जो वर्क होता है ना, हम लोगों के रेडीमेड कपड़े में या साड़ीज़ में, इस तरह से ये कढ़ाई machine हमारी होती है फैक्ट्रियों में। और सिंगल नीडल machine एक सुई वाली machine होती है। इसके बाद थर्ड नंबर है डबल नीडल machine, इसको हम दो सुई की machine को बोलते हैं। बटन में होल करने का machine, बटन में होल जो होते हैं ना हमारे, तो उसकी भी machine होती है। तो ये सारी हमारी फैक्ट्रियों में machine इस्तेमाल की जाती हैं। बटन लगाने वाली machine, बार ट्रैकिंग machine. तो फ्रेंड्स, ये रही हमारी इंडस्ट्रियल machine के कुछ प्रकार। इसके बाद हम लोग machine के पार्ट्स के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, हमने हेडिंग डाल के रखी है machine के पार्ट्स। फर्स्ट नंबर पे है स्पूल पिन, जिसमें हम सिलाई करते वक्त धागा अटका के रखते हैं। तो मैं आप लोगों को एक बार machine में दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, ये है हमारा स्पूल पिन, जिसमें हम लोग धागा सिलाई करते समय इस नलकी को, धागे को इसमें फंसा के रखते हैं। इसे ही हम लोग स्पूल पिन बोलते हैं। सेकंड नंबर पे है फ्रेंड्स बॉबिन वाइंडर। हम बॉबिन रील को बॉबिन वाइंडर में फंसाकर धागा भरते हैं। तो आप machine पे देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा बॉबिन वाइंडर, जिसमें हम लोग बॉबिन वाइंडर में फंसाकर बॉबिन रील को फंसाकर इसमें धागा भरते हैं। इसे ही हम लोग बॉबिन वाइंडर बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, तीसरा नंबर है स्टिच रेगुलेटर। सिलाई छोटा या बड़ा करना स्टिच रेगुलेटर का काम होता है। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा स्टिच रेगुलेटर, जिससे हम लोग सिलाई को छोटा या बड़ा करते हैं। ये जो नंबर्स हैं ना, इसमें हम नंबर के हिसाब से अपनी सिलाई को लगाते हैं, कम या ज़्यादा करते हैं। तो इस तरह से ये हमारा हुआ स्टिच रेगुलेटर।
Bobbin winder thread guide reel कोटी, ये चौथा नंबर है। जिस रील में धागा को भरते हैं उसे ही bobbin winder thread guide reel कोटी कहते हैं। इस
तो फ्रेंड्स, ये है हमारी रील कोटी यानी कि बॉबिन वाइंडर थ्रेड गाइड, जिसमें हम लोग धागे को फंसा के इसमें पूरी रील को इकट्ठे करते हैं और इसके बाद हम लोग सिलाई करते हैं। इसे ही हम लोग रील कोटी बोलते हैं।
इसके बाद हम लोग पांचवा नंबर देखते हैं, थ्रेड टेंशन व्हील। सिलाई करते वक्त धागा एक ही मोशन में लाने का काम करता है, थ्रेड टेंशन व्हील कहलाता है।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा थ्रेड टेंशन व्हील, जिसमें हम लोग धागे को फंसाते हैं और बराबर धागा ये लाता है।
फ्रेंड्स, छठा नंबर है थ्रेड गाइड। machine में स्थूल पिन में धागा जहाँ जहाँ से गुजरता है उसे गाइड करता है, उसे ही हम लोग थ्रेड गाइड कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, जैसे इस तरह से हमारा धागा जहाँ जहाँ पे फंसा है, जहाँ जहाँ से हम धागे को ले गए हैं, यानी कि जिस जिस चीज़ को हमारा धागा गाइड करता है उसे ही हम लोग थ्रेड गाइड बोलते हैं। तो ये हमारा इस तरह से तीन चार जगह हमारा धागा फंसता है और नीचे सुई में जाता है, इसे हम लोग थ्रेड गाइड बोलते हैं।
इसके बाद हमारा प्रेशर फुट है। कपड़ा सिलते समय प्रेशर फुट से कपड़े को दबाते हैं जिससे कपड़ा इधर उधर सरके नहीं, उसे ही हम लोग प्रेशर फुट बोलते हैं। तो आप देख सकते हो।
तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो ये है हमारा प्रेशर फुट, जिससे हम लोग कपड़े को दबा के रखते हैं, जिससे हमारा कपड़ा इधर उधर नहीं होता है।
इसके बाद फ्रेंड्स हमारा नंबर है प्रेशर वार, जिसमें हम प्रेशर फुट को अटैच करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा प्रेशर वार, जिसमें हम प्रेशर फुट को अटैच करके रखते हैं। जो ये एक राड सा दिख रहा है, इसे ही हम लोग प्रेशर वार बोलते हैं।
नौवां नंबर है फ्रेंड्स प्रेशर फुट लिफ्टर, जिससे हम प्रेशर फुट को कंट्रोल करते हैं, अर्थात ऊपर नीचे करते हैं, उसे हम लोग प्रेशर फुट लिफ्टर कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा प्रेशर फुट लिफ्टर, जिससे हम लोग कपड़े को सिलाई करते समय उठा मतलब उठा के दबा के रखते हैं ना, इस तरह से, तो इसे ही हम लोग प्रेशर फुट लिफ्टर बोलते हैं।
दसवां नंबर है बॉबिन कवर कैप, जिसमें बॉबिन रील को समाकर हम सिलाई करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा बॉबिन कवर कैप, जिसमें हम लोगों ने अपने बॉबिन को अंदर डाल के फिर machine के नीचे लगाते हैं और फिर इसी से हमारा ऊपर की तरफ रील आता है, इसे ही हम लोग बॉबिन कवर कहते हैं।
नीडल वार, जिसमें नीडल को अटैच करते हैं उसे हम लोग नीडल वार कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा नीडल वॉर, जिसमें हम लोगों ने अपने नीडल को फंसा के रखा है, इसे ही हम लोग नीडल वॉर बोलते हैं।
अब हम लोग नीडल, जिसमें धागा डालकर हम सिलाई करते हैं, तो नीडल तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। इसे हम लोग नीडल बोलते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारे निडल, इसे हम लोग सुई भी बोलते हैं, जिसको हम लोग धागे को फंसा के अपने कपड़े पे सिलाई लगाते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स अगला नंबर है फीड डॉग। फीड डॉग का काम है सिलाई करते समय कपड़े को आगे खिसकाना है।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारा फीड डॉग, जो नीचे की साइड जो दांत की तरीके दिख रहे हैं ना, इसी की सहायता से हमारा कपड़ा आगे पीछे होता है।
निडल प्लेट, जहाँ से सुई अंदर जाकर बॉबिन रील में धागा बाहर लाते हैं, उसे ही हम लोग निडल प्लेट बोलते हैं। तो आपको मैं machine पे दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये जो चांद की तरीके हमारी प्लेट दिख रही है ना, इसे ही हम लोग नीडल प्लेट बोलते हैं।
फेस प्लेट machine का सामने का प्लेट जो कवर का काम करती है और अंदर से प्लेट को गंदगी से बचाती है, उसे हम लोग फेस प्लेट बोलते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये जो सामने लगी होती है ना, इसे ही हम लोग फेस प्लेट बोलते हैं, जो हमारे सारे पार्ट्स को कवर करके रखती है, गंदगी से बचाती है।
साइड प्लेट, जिसे सरकाकर हम बॉबिन को machine में लगाते हैं, उसे हम लोग साइड प्लेट बोलते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारी साइड प्लेट, जिसको हम लोग इस तरह से खिसका के अपने बॉबिन को अंदर डालते हैं ना, इसे ही हम लोग साइड प्लेट बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने machine के पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.